हाय, तो आप सभी के घर में लगभग होली की तैयारी शुरू हो चुकी होगी और इसीलिए आज मैंने भी सोचा कि आपके साथ होली स्पेशल वीडियो शेयर करूंगी। तो आज की जो रेसिपी है वो है होली स्पेशल, और ये तो आप समझ ही चुके होंगे वीडियो की शुरुआत में ही देखकर। और होली में कुछ बने या ना बने, लेकिन गुजिया तो सभी के घरों में बनती है और सभी को पसंद भी बहुत ज़्यादा होती है। मेरे घर में तो सभी को गुजिया बहुत ही ज़्यादा पसंद है। तो एक पैन में ना पहले मैं ये खोया है जो इसको गर्म कर रही हूँ, इसको ना अच्छी तरह से भून लेंगे, इससे गुजिया ख़राब भी नहीं होती है और इसमें ना गुजिया में एक अच्छा सौंधापन आता है। और बस जब खोए में हल्का सा ब्राउन कलर आने लगे और इसमें से ना घी निकलने लगेगा, बस तभी हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। और अब हम खोए को ठंडा होने के लिए रख देंगे। और जब तक खोया ठंडा होगा तब तक हम कुछ ड्राई फ्रूट्स कट कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने काजू, किशमिश, बादाम, पिस्ता, चिरौंजी और गरी ली हुई है। वैसे आप अपनी पसंद की कोई भी ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं। जो भी ड्राई फ्रूट्स आप डालना चाहें वो डालिए और जो भी नहीं डालना चाहें आप उनको स्किप भी कर सकते हैं। और अब खोया ठंडा हो चुका है तो अब हम रेडी कर लेते हैं खोए का मिक्सचर। तो अब हम इसमें डालेंगे भूरा चीनी। चीनी मैंने यहाँ पर बहुत ही कम यूज़ की है, आप इसमें अपने अकॉर्डिंग चीनी ऐड कर सकते हैं। आप जितना मीठा चाहें इसको उतना मीठा रख सकते हैं। और लेकिन हमको ना इसमें चाशनी भी रेडी करनी है, तो अगर आप इसको हल्का मीठा रखेंगे तो ज़्यादा सही रहेगा। और अब हम इसमें डाल देंगे जो हमने ड्राई फ्रूट्स कट करके रखे थे उनको, ग्रेटेड कोकोनट, कार्डमम पाउडर, और बस इसके बाद इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और बस रेडी हो जाएगा हमारे खोए का मिक्सचर। और आप ना इसमें कार्डमम पाउडर डालना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, क्योंकि गुजिए में इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है और इसको डालना कंपलसरी है। <laughs> तो अब हम रेडी करेंगे गुजिया के लिए डो। तो मैंने लिया है यहाँ पर रिफाइंड फ्लावर और इसमें हम डाल देंगे मोइन के लिए थोड़ा सा ऑयल और इसको अच्छी तरह से इसमें मिक्स कर लेंगे हाथों से। और बस इसके बाद इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसका एक टाइट डो तैयार करना है। अब क्योंकि ये रस भरी गुजिया है तो हम इनको थोड़ा सा क्रिस्पी बनाएंगे, क्योंकि हमें इसे बाद में चाशनी में भी डालना होगा। तो बस ये देखिए हमने रेडी कर लिया है गुजिया के लिए डो और हमको एकदम ऐसा ही डो रेडी करना है। और बस इसके बाद हम इसे 10 से 15 मिनट के लिए कवर करके रख देंगे। और अब 10 से 15 मिनट लगभग हो चुके हैं, तो हम अब जो हमने डो रेडी किया था उसकी लोई काट कर उसको बेल लेंगे।
और बस इसको ना हमको हल्का सा मोटा मोटा बेलना है। आप इसको बहुत ज़्यादा पतला मत बेलिए। ये देखिए इसको ना मैंने इतना मोटा बेला हुआ है। और साथ ही ना इसको हम एक किसी कटोरी से या जिससे भी आप चाहें उससे कट कर लीजिए। इससे क्या होगा कि सारी गुजिया ना एक शेप की बनेंगी। और बस इसके बाद हम इसमें बीच में खोए का मिक्सचर रेडी करा था जो हमने उसको रख देंगे और इसके साइड में थोड़ा सा पानी लगा देंगे जिससे गुजिया ना खुले नहीं। और बस इसके बाद इसको इस तरह से मोड़ लेंगे। और आप चाहें तो वैसे इसमें सांचे से भी बना सकते हैं, लेकिन आप ना एक दो गुजिया बनाएंगे तो आपसे भी इसी तरह की गुजिया एकदम बनने लगेंगी। और बस इसी तरह से हम बाकी की गुजिया हैं जो उन्हें भी बना लेंगे। आप पहले इन्हें थोड़ा सा कुछ पूड़ियाँ बेल कर रख लीजिए, इसके बाद आप इन्हें भरिए। और बस इस तरह से देखिए मैंने सारी गुजिया रेडी कर ली हैं। और अब हम तैयार कर लेते हैं चाशनी। तो चाशनी के लिए हमने लिया है एक कटोरी चीनी और एक कटोरी ही पानी। तो इसको हम पहले एक बॉयल आने तक पकाएंगे और इसके बाद हम इसमें डाल देंगे कुछ केसर के धागे और कार्डमम पाउडर। और देखिए इसमें ये कितना अच्छा कलर आ गया है। और बस इसके बाद हम इसे दो से तीन मिनट के लिए और पका लेंगे। हमें इसकी ना बहुत ज़्यादा गाढ़ी चाशनी नहीं बनानी है। बस जब इसमें एक बॉयल आएगा इसके बाद हम उसे बस दो से तीन मिनट के लिए ही पकाएंगे। और अब हम गुजिया को फ्राई करेंगे। तो इसके लिए एक कढ़ाई में हम लेंगे ऑयल। तो मैंने यहाँ पर लिया है रिफाइंड ऑयल। और जब ऑयल हल्का गर्म हो जाएगा तब हम इसमें गुजिया डालेंगे। गुजिया को हम लो फ्लेम पर ही पकाएंगे। और बस इसके बाद जब गुजिया एक साइड से हल्की पक जाएंगी तब हम इसको दूसरी तरफ से पलटेंगे। और बस इसके बाद हम इनको अच्छा गोल्डन कलर आने तक पका लेंगे। और बस ये रेडी हो गई है हमारी गुजिया। और ये देखिए इनमें कितना अच्छा गोल्डन कलर आया है। और अब हम इनको डालेंगे डायरेक्ट चाशनी में। तो चाशनी में हम इनको जब डालेंगे तो गुजिया गर्म रहेगी, लेकिन जो चाशनी है उसको हम हल्का सा ठंडा कर लेंगे। और बस इसके बाद इनको एक से दो मिनट तक चाशनी में पड़ा रहने देंगे और बस इसके बाद गुजिया को निकाल लेंगे। गुजिया को चाशनी में ही डालकर नहीं छोड़ेंगे। और बस इसी तरह से हम बारी बारी से जो गुजिया हैं इनको डालते जाएंगे और एक से दो मिनट बाद इनको निकाल लेंगे। और ये रेडी हो गई है हमारी holi special rasbhari gujiya. और फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आया हो तो please like, subscribe and share. और इस होली आप भी ट्राई करिए ये रस भरी गुजिया। और ये देखिए ये गुजिया अंदर से कितनी अच्छी बनी है। And enjoy, bye bye.